नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए NCERT solution class seven maths chapter one और ये exercise 1.1 है। exercise 1.1 और Hindi मीडियम है और इस चैप्टर का नाम है पूर्णांक। इस चैप्टर को आपको जानना काफी जरूरी है क्योंकि आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है और सबसे पहला चैप्टर है, क्योंकि अभी आप नए नए क्लास सेवन में आए हैं तो हो सकता है कि बहुत सारे Doubt होंगे मन में आपको चैप्टर को लेके, मैथ के चैप्टर को लेके, तो आप इन चैप्टर को बड़े ध्यान से देखिए। आइए शुरुआत करते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, एनसीईआरटी सॉल्यूशन है class seven math chapter one पूर्णांक और exercise 1.1 है। आज सबसे पहले हम 1.1 को समझेंगे, उसके बाद हम धीरे-धीरे ऐसे ही आगे के पॉइंटों को समझते जाएंगे। सबसे पहला प्रश्न हमारा कह रहा है, ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका योग माइनस सात हो। क्वेश्चन को आपको बड़े ध्यान से समझना है। आपसे प्रश्न कहा जा रहा है ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए, ऐसा पूर्णांक युग्म आपको लिखना है जिसका योग जो है वो माइनस सेवन होगा। तो देखिए हमें एक ऐसे नंबर को लेना है जिसको जोड़ने के बाद, बिल्कुल याद रखिएगा, जिसको जोड़ने के बाद, क्योंकि यहाँ पे योग लिखा हुआ है, प्लस करने के बाद वो क्या हो जाए, माइनस सेवन हो जाए। आप कहोगे बड़ा आश्चर्य का बात है कि हमें प्लस करना है और नंबर माइनस सेवन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए पूर्णांकों का एक युग्म क्या लिया गया है, माइनस सिक्स लिया गया है और एक माइनस वन लिया गया है। अगर आप minus six plus minus one करते हो तो आपको पता है कि माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाता है, लेकिन साइन हमेशा किसका होता है, माइनस का होता है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। अब माइनस सिक्स और माइनस वन मिलके क्या हो जाएगा, माइनस सेवन हो जाएगा, और यही तो हमारा उत्तर भी होगा, क्योंकि योग हमारा क्या पूछ रहा है कि माइनस सेवन होना चाहिए। तो अगर आप माइनस सिक्स और माइनस वन को लेते हो तो माइनस सिक्स और माइनस वन मिलके क्या हो जाएगा, माइनस सेवन हो जाएगा, और यही इसका आंसर भी होगा। अब इसी में हम बी को देखते हैं। बी हमारा क्या कहता है, ऐसा युग्म आपको फिर से लेना है जिसका अंतर माइनस दस हो। अंतर का मतलब होता है घटाव, कि घटाव करने के बाद वो क्या आ जाए, माइनस दस आ जाए। तो यहाँ पे पूर्णांक में हमने एक युग्म क्या लिया है, माइनस फोर्टीन लिया है, और दूसरा क्या लिया है, माइनस फोर लिया है। एक तरफ हमारा माइनस फोर्टीन है, दूसरी तरफ माइनस फोर है। अब देखिए एक तरफ हमने क्या लिया, माइनस फोर्टीन, और साइन हमारा किस चीज का है, माइनस का है, क्योंकि यहाँ पे अंतर बोल रहा है ना, तो अंतर का मतलब ही होता है सब्सट्रैक्ट। और दूसरी तरफ हमने क्या लिया, माइनस फोर लिया। तो अगर माइनस फोर्टीन में से माइनस फोर किया जाए, घटाया जाए, तो आपको पता है कि माइनस और माइनस का साइन मिलके क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, लेकिन साइन किसका होता है, बड़े का होता है। एक चीज याद रखिएगा, माइनस और माइनस मिलके प्लस तो होता है, लेकिन साइन हमेशा जो होता है बड़े का वही होता है। तो यहाँ पे साइन बड़ा किसका है, 14 का है। तो पहले तो हम 14 में से 4 को घटाएंगे तो कितना होगा, 10 हो जाएगा, और साइन किसका लगेगा, तो इसका लगेगा, क्योंकि यही बड़ा संख्या है, तो यहाँ पे माइनस दस हो जाएगा और यही इसका आंसर भी हो जाएगा। ये दूसरा भी हो गया, मतलब बी पार्ट हो गया।
अब हम सी की तरफ बढ़ते हैं। सी का कह रहा है कि योग जीरो होना चाहिए, मतलब जोड़ने पर जीरो प्राप्त होना चाहिए, ऐसा युग्म लेना है हमें। तो पूर्णांकों का एक युग्म हमने क्या ले लिया है, माइनस पांच ले लिया है और दूसरा पांच ले लिया है। जैसे कि आपको पता है कि पांच में से अगर पांच को घटाया जाए तो क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा ना। तो ऐसा ही यहाँ पे हुआ है, एक माइनस पांच है और दूसरा प्लस पांच है। माइनस पांच और प्लस पांच मिलके क्या हो गया, जीरो हो गया। और हमारा प्रश्न भी यही कह रहा है कि योग करने के बाद, मतलब प्लस करने के बाद हमें क्या चाहिए, जीरो चाहिए। तो माइनस पांच और प्लस पांच मिलके क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यही हमें बताना भी था। अब इसके अगले प्रश्न में हमारा क्या कह रहा है, दूसरा प्रश्न। पहला प्रश्न यहाँ पे आपका पूरा समाप्त हो गया। पहले प्रश्न को आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे पहला प्रश्न हमारा ये था कि ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका योग माइनस सात हो, तो हमने कर लिया। अंतर माइनस दस हो, मतलब घटाने के बाद हमें माइनस दस चाहिए था, वो भी हो गया। तीसरा था हमारा योग जीरो हो, मतलब जोड़ने के बाद जीरो हो, वो भी हो गया। अब दूसरा प्रश्न की तरफ देख रहे हैं। दूसरा प्रश्न हमारा कह रहा है, दूसरा का ए, बिल्कुल याद रखिएगा, एक ऐसा ऋणात्मक पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका अंतर आठ हो। हमें एक ऐसा ऋणात्मक पूर्णांक युग्म लेना है जिसका अंतर क्या है, आठ होना चाहिए। ऋणात्मक का मतलब पता है, निगेटिव नंबर लेना है, जैसे माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस दस, जिसमें माइनस लगा हुआ हो उसे हम क्या कहते हैं, ऋणात्मक पूर्णांक युग्म कहते हैं। इसे ध्यान से रखिएगा। तो हमें ऐसे ही माइनस वाले नंबर को लेना है और उसमें से घटाने के बाद क्या होना चाहिए, आठ होना चाहिए, आठ बचना चाहिए। तो देखिए अब हम क्या लेते हैं, अंतर हमारा आठ होना चाहिए, तो इसके लिए हमने कौन कौन सा युग्म लिया है, तो एक माइनस तीन ले लिया है और एक माइनस इलेवन ले लिया है। अब हमने क्या किया, माइनस तीन में माइनस माइनस इलेवन कर दिया, तो ये माइनस माइनस मिलके क्या हो जाएगा, अभी मैंने आपको बताया था माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाता है और साइन हमेशा बड़ा वाला संख्या का होता है। तो यहाँ पे बड़ा वाला संख्या क्या है, ग्यारह है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया तो ग्यारह हो गया। अब इधर माइनस तीन है तो ग्यारह में से ये माइनस तीन घट जाएगा, ग्यारह में से माइनस तीन माइनस हो जाएगा ना, तो ग्यारह में से अगर तीन घटा दिया तो क्या बच गया, आठ बच गया। और साइन हमेशा बड़ा संख्या का होता है, तो ग्यारह का संख्या क्या है, प्लस का साइन है, तो यहाँ पे प्लस का साइन होगा। कई बार आपने देखा होगा कि अगर सेवन लिखा हुआ रहता है ना तो इसमें प्लस नहीं लिखा रहता है, इसका मतलब है कि वो प्लस ऑटोमेटिक होता है, प्लस छुपा हुआ रहता है। तो ये हमारा टू का ए था। अब हम टू के बी की बात कर लेते हैं। टू का बी हमारा कहता है एक ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक लिखना है जिसका योग क्या है, माइनस पांच है। एक माइनस वाला नंबर ले लेना है और एक प्लस वाला नंबर ले लेना है और इन दोनों को जोड़ने के बाद क्या आना चाहिए, माइनस पांच आना चाहिए। तो हमने क्या ले लिया है, माइनस नौ ले लिया और चार ले लिया, क्योंकि नौ और चार को अगर नौ में से चार को अगर घटाएंगे तो ये पांच ही बचेगा ना।
और अगर साइन बड़े का माइनस है तो हमें वहां भी माइनस आ जाएगा। तो यहाँ पे माइनस नाइन लिख लिया, प्लस फोर ले लिया। अब माइनस नाइन प्लस फोर क्या हो जाएगा, तो यहाँ माइनस नाइन में से ये छोटा चार क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो क्या बच जाएगा, पांच। और साइन बड़ा किसका है, नौ का है, नौ के आगे जो साइन है वही तो साइन इसमें भी आएगा, तो माइनस पांच यहाँ पे बच जाएगा। यही पांच हमारे यहाँ चाहिए भी था। कह रहा है कि जिनका योग माइनस पांच हो, तो योग तो हमने किया ही है और साइन भी हमारा माइनस पांच आ गया है। अब हमारा सी प्रश्न क्या कहता है, एक ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक लिखिए जिसका अंतर माइनस तीन है। अब एक ऋणात्मक पूर्णांक मतलब ऋणात्मक होता है माइनस वाला भी पॉइंट लेना है, और धनात्मक पूर्णांक मतलब प्लस वाला पॉइंट भी लेना है, और इसका अंतर कितना आना चाहिए, माइनस तीन आना चाहिए। तो माइनस तीन अंतर हो, इसके लिए हमने क्या लिया है, एक तो माइनस दो ले लिया और एक एक ले लिया है। अब माइनस दो घटाओ एक है, माइनस दो में से अगर हम एक को घटाते हैं तो क्या होगा, ये माइनस दो और ये भी माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो दो एक तीन हो जाएगा, लेकिन साइन यहाँ पे क्या चीज का होगा, माइनस का होगा। तो यहाँ पे हमें माइनस थ्री तो चाहिए था, हमें माइनस थ्री चाहिए था और अंतर भी करना था, अंतर का मतलब होता है घटाव करना। तो इस तरह से आपका यहाँ पे दूसरा प्रश्न भी हो गया। दूसरे प्रश्न में हमारा क्या कह रहा था, एक ऐसा ऋणात्मक पूर्णांक लिखिए जिसका अंतर आठ हो, वो हमने कर लिया। फिर जिसका योग माइनस पाँच हो, वो भी हमने कर लिया। फिर हम वो एक अंतर करना था जिसका अंतर जो है माइनस तीन होना चाहिए था, वो भी कर लिया। अब हम तीसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा क्या कहता है, किसी प्रश्नोत्तरी के तीनों उत्तरों चक्करों, मतलब तीन राउंड में जो एग्जाम हो रहा है ना, उनके तीन राउंड में टीम ए द्वारा प्राप्त किए गए अंक जो है वो माइनस चालीस है, दस है और जीरो है। अब टीम बी द्वारा कितना अंक प्राप्त किया गया है, तो दस, जीरो और माइनस चालीस। अब कह रहा है कि किस टीम को अधिक अंक प्राप्त हुआ है, मतलब दो टीम है, अगर मान लो एग्जाम्पल के लिए क्रिकेट ही खेल रहा है, तो अब वहां पे आपको तो पता है ना किसी को ज्यादा रन मिलेगा, किसी को कम रन मिलेगा। तो यहीं ऐसे ही तीन तीन यहाँ पे काम, यहाँ पे भी गेम खेला गया, तीन तीन यहाँ भी गेम खेला गया। एक में इतना नंबर आया माइनस चालीस, दूसरे में दस, तीसरे में जीरो। इसको दूसरा टीम जो था उसको भी पहले में दस आया, फिर जीरो आया, फिर माइनस चालीस आया। तो अब तो ये पता करना होगा ना कि किस टीम को सबसे ज्यादा नंबर आया है। तो उसके लिए क्या किया हमने, तीनों टीम को पहले दोनों टीम को ये जो नंबर सब है इन सबको जोड़ लेंगे। पहले तो टीम ए को ले लेते हैं, हम टीम ए को ले लेते हैं। तो टीम ए को कितना नंबर आया है, माइनस चालीस, दस और जीरो। तो हमने माइनस चालीस, दस और जीरो को जोड़ लिया। अब माइनस चालीस, दस और जीरो को जोड़ने के बाद हमें देखना है कि हमारा नंबर कितना आ रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, माइनस चालीस, दस और जीरो में से हमने प्लस वाला दस है और जीरो है और माइनस चालीस है, तो माइनस चालीस में से ये दस चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस तीस हो जाएगा। और साइन हमेशा बड़े नंबर का जो होता है वही आएगा, तो बड़ा नंबर कौन सा है, चालीस था, तो चालीस वाला साइन नीचे आ गया, मतलब माइनस तीस आ गया। तो टीम ए को, पहला जो टीम था उसको कितना नंबर आया है, माइनस तीस आया है।
अब हम बात करेंगे टीम बी के बारे में। तो टीम बी को भी आया है दस नंबर, ज़ीरो नंबर और माइनस चालीस नंबर। तो इन सभी को भी जोड़ा तो ये भी कितना आ गया, माइनस तीस आ गया। मतलब टीम बी को भी कितना आया है, माइनस तीस आया है। ए को भी कितना आया है, माइनस तीस आया है। इसीलिए यहाँ पे नीचे लिखा गया है दोनों टीमों के स्कोर क्या है, समान है, एक बराबर है, यानी कितना है, माइनस तीस है। तो आप समझ गए होंगे तीसरे प्रश्न को भी कि तीसरा प्रश्न आपको कैसे बनाना है। अब हम चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न हमारा कहता है निम्नलिखित कथनों को सत्य बनाने के लिए रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। अब सत्य बनाने के लिए मतलब पहला प्रश्न कह रहा है minus five plus minus eight equal to minus eight plus dash है। देखिए तो अब इसको कैसे करोगे कि ये दोनों बराबर हो जाए, तो माइनस एट इधर है तो इसको इधर लिख दिया, तो अगर इसमें अगर हम माइनस फाइव लिख देते हैं तो ये बराबर नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पे वही किया गया, माइनस फाइव है प्लस माइनस एट है इक्वल टू माइनस एट है प्लस, तो यहाँ पे फाइव मिसिंग था तो उस फाइव को जोड़ दिया, माइनस फाइव को यहाँ पे जोड़ दिया गया है। अब इसमें दूसरा प्रश्न कहता है minus fifty three plus dash equal to minus fifty three, मतलब माइनस फिफ्टी थ्री प्लस क्या ऐसा जोड़ा जाए कि रिजल्ट में इतना का इतना ही रह जाए, मतलब माइनस फिफ्टी थ्री जोड़ा जाए क्या होगा। तो किसी भी संख्या में आपको पता है यदि हम जीरो जोड़ देते हैं किसी भी संख्या में, मान लो फाइव प्लस अगर जीरो कर देते हैं तो ये फाइव ही रह जाएगा ना, तो हमारा माइनस फिफ्टी थ्री में ऐसा क्या जोड़ा जाए कि ये माइनस फिफ्टी थ्री ही रह जाए, तो यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं जीरो, जीरो अगर जोड़ देंगे तो ये माइनस फिफ्टी थ्री का फिफ्टी थ्री ही रह जाएगा। हल में भी यही लिखा गया है minus fifty three plus zero equal to minus fifty three. अब हम तीसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा कहता है seventeen plus dash equal to zero, मतलब सेवनटीन में ऐसा क्या जोड़ दिया जाए कि वो जीरो हो जाए। मान लो यहाँ पे सेवनटीन है, इसमें ऐसा क्या जोड़ दिया जाए कि ये जीरो हो जाए, तो प्लस लिखेंगे और लिख देंगे माइनस सेवनटीन। अगर सत्रह में माइनस सत्रह जोड़ दिया जाए तो वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कहोगे कैसे, तो देखो सत्रह और ये प्लस माइनस मिलके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और सेवनटीन का सेवनटीन हो जाएगा। तो अब सत्रह में से सत्रह जाएगा तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ हल में भी यही कहा गया है, सत्रह प्लस ब्रैकेट में माइनस सत्रह अगर डाल दिया तो वो क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। अब इसमें हम चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न को देखते हैं। चौथा प्रश्न हमारा क्या कहता है, चौथा प्रश्न हमारा कहता है थर्टीन प्लस ब्रैकेट में माइनस ट्वेल्व प्लस, यहाँ पे ब्रैकेट में आपको भरना है इक्वल टू, अब ये है। अब यहाँ पे आपको समझिए ये हमारा ए टीम है और ये हमारा बी टीम है। अब बी टीम में सारे नंबर दिए हुए हैं लेकिन ए टीम में नंबर नहीं दिया हुआ है, एक नंबर मिसिंग है। तो कौन सा नंबर मिसिंग है, तो थर्टीन है, थर्टीन भी है, माइनस ट्वेल्व है, माइनस ट्वेल्व भी है, लेकिन यहाँ पे माइनस सेवन यहाँ पे मिसिंग है। तो यदि आप माइनस सेवन को यहाँ पे जोड़ देते हो तो ए टीम और बी टीम क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो बस यही करना था आपको। इसके बाद वाला जो पांचवा प्रश्न है इसको देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न हमारा क्या कहता है, पांचवा प्रश्न हमारा कहता है माइनस फोर प्लस ब्रैकेट में फिफ्टीन प्लस ब्रैकेट में माइनस थ्री और दूसरी तरफ फिर से आप यही समझ लीजिए, एक हमारा ए टीम है और दूसरा हमारा बी टीम है। अब ए टीम में हमारे पास इतनी सारी चीजें दी हुई है और बी टीम में हमारे पास एक जगह खाली है, तो एक माइनस चार इधर है तो माइनस चार इधर भी है, फिफ्टीन इधर है तो फिफ्टीन इधर भी है, और प्लस में हमारा जो ब्रैकेट का जगह है वो किस चीज के लिए खाली छूट गया है, तो यहाँ पे माइनस थ्री मिसिंग है। तो अगर आप माइनस थ्री को यहाँ पे जोड़ दोगे तो ये दोनों तरफ बराबर हो जाएगा ना, दोनों की वैल्यू बराबर हो जाएगी। अब आप सोच रहे होगे कैसे, तो मैं दिखाता हूँ। माइनस फोर प्लस यहाँ पे फिफ्टीन दिया हुआ है, फिफ्टीन प्लस माइनस थ्री, ये हमारा फर्स्ट पार्ट है। अगर फर्स्ट पार्ट है तो minus four plus fifteen minus three हो जाएगा, तो माइनस फोर प्लस क्या हो जाएगा, ये ट्वेल्व हो जाएगा, और फिर ट्वेल्व में से एट चला जाएगा तो ये क्या बच जाएगा, एट बच जाएगा। अब सेम कंडीशन इसका भी होगा, इसको भी करेंगे तो इतना ही होगा। आप देख लीजिए कैसे होगा। दूसरी तरफ है minus four plus fifteen bracket में के बाद क्या है, प्लस माइनस थ्री। अब इसको हम कैलकुलेशन कर देते हैं, तो माइनस फोर और फिफ्टीन है, इसको हटाइए तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा बच जाएगा इलेवन, इलेवन और प्लस फिर ये माइनस थ्री बन, बन जाएगा, तो eleven plus minus minus three, तो इलेवन में से थ्री जाएगा तो कितना होगा, एट ही बच जाएगा ना। तो पहले वाले में भी एट आया था, दूसरे वाले में भी एट आया, मतलब इधर भी एट आया, दूसरे भी एक तरफ एट आया, तब ना ये बराबर होगा। तो इस तरह से जो आपका ये चैप्टर है वो यहाँ पे समाप्त हो गया है संपूर्ण रूप से। मतलब 1.1 जो है क्लास 7 का वो आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर ये चैप्टर आपको समझ में आ गया, अर्थात एनसीईआरटी जो है class 7 maths chapter 1 आपको समझ में आ गया 1.1, तो आप वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।